नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ जॉइंट पेन के विषय में। जॉइंट पेन का काल है यह ड्रिंक। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारी सभी वीडियो को आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर कर भी देख सकते हैं। आप Crazy India के नाम से गूगल ऐप स्टोर से हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए और हमारी सभी वीडियो को देखिए। आजकल कम उम्र के लोगों को भी जोड़ों का दर्द परेशान करने लगा है। यह प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाए तो चलना फिरना मुश्किल हो जाता है। एक समय के बाद सर्जरी तक की नौबत आ जाती है। आज जो रेसिपी हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं वे आपके जोड़ों को मजबूत बना देगी और जोड़ों की कमजोरी से हो रहे दर्द को भी दूर भगा देगी। जोड़ों का दर्द इंसान को बेबस कर देता है और चलने के काबिल नहीं छोड़ता। जोड़ों का दर्द ज़्यादातर बढ़ती उम्र की वजह से होता है। जब जोड़ों में लुब्रिकेंट की कमी होने लगती है तो दर्द उत्पन्न हो जाता है। आठ नौ घंटे कुर्सी पर बैठे रहने से पैरों के घुटने अकड़ जाते हैं और लगातार सफ़र करने से भी घुटने दर्द करने लगते हैं। बुढ़ापे में अक्सर घुटनों की शिकायत बनी रहती है। घुटनों के कारण ही पूरा पैर दर्द करने लगता है। जोड़ों का दर्द पैरों के घुटने, कोहनियों, कूल्हों में हो सकता है। हम जो भी खाते हैं उसी की तरह बन जाते हैं, यानी कि खाना अच्छा हो या बुरा, हमारे शरीर पर उसका बहुत प्रभाव पड़ता है। आजकल जोड़ों का दर्द आम बात बन चुकी है, जो कि लोगों को तीस की उम्र से शुरू हो जाता है। यह एक प्रकोप की तरह है जो आजकल के छोटे उम्र के युवाओं को भी होने लगा है। जोड़ों का दर्द पैरों के घुटनों, गर्दन, बाजों और कूल्हों में हो सकता है। व्यायाम के अलावा आपका खान पान पौष्टिक और हेल्दी होना चाहिए, जो कि जोड़ों के दर्द को कम कर सके और तुरंत आराम दिलाए। आज हम Crazy India की तरफ से आपके लिए एक ड्रिंक लेकर आए हैं जो जॉइंट पेन का काल है। इससे जॉइंट पेन जड़ से ख़त्म हो जाएगा, वो भी पाँच दिनों के अंदर। सबसे पहले मैं आपको कुछ फूड के बारे में बता रहा हूँ जिनका उपयोग करके भी आप जॉइंट पेन की समस्या से बच सकते हैं। आप इन फूड का इस्तेमाल करके भी जॉइंट पेन को ख़त्म कर सकते हैं। आइए जानते हैं इनके बारे में। सालमन मछली, यह मछली ओमेगा थ्री फैटी एसिड का अच्छा स्रोत है। यह जोड़ों के दर्द से पैदा हुई सूजन को कम करने में मदद करती है। बेरी, स्ट्रॉबेरी या ब्लूबेरी जोड़ों के दर्द को कम करती है और आराम दिलाती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट खास करके बायोफ्लेवोनॉइड दर्द को बहुत हद तक कम कर देता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड अगर बैलेंस ना हो तो जोड़ों का दर्द पैदा हो सकता है। इसलिए इसे बैलेंस करने के लिए हरी सब्जियां जैसे पालक, ब्रोकोली, प्याज, अदरक का सेवन करें। कार्बोहाइड्रेट वाले आहार जैसे पास्ता, ब्रेड, फ्राई फूड और जंक फूड से दूर रहें। सूखे मेवे, बादाम, काजू, अखरोट और कद्दू के बीज में ओमेगा थ्री फैटी एसिड तथा एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो कि सूजन को कम करके दर्द को दूर करता है। ऑलिव ऑयल, इस तेल में कम वसा और बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो कि हड्डियों तथा दिल के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यह सूजन को कम करता है और मोटापा भी घटाता है। संतरे का जूस, संतरे का जूस रिसर्च के अनुसार ठीक प्रकार से विटामिन सी का सेवन करने से हड्डियां कमज़ोर नहीं होती, नहीं तो हड्डियों की कमजोरी की वजह से ही जोड़ों का दर्द होता है। इसलिए रोज़ाना संतरे का जूस पिएं, जिससे हड्डी और स्किन दोनों ही अच्छे रहें। आहार के साथ ही आपको रोज़ाना व्यायाम भी करना चाहिए। यदि आपके पास ज़्यादा समय नहीं रहता तो जॉगिंग या लंबी वॉक पर भी निकल सकते हैं। व्यायाम करने से मोटापा दूर होगा, जो कि जोड़ों के दर्द में, जोड़ों में दर्द होने का एक विशेष कारण होता है। और मोटापे को दूर भगाकर भी आप जोड़ों के दर्द से बच सकते हैं, क्योंकि वो है उसके कारण भी जोड़ों में दर्द होने की संभावना बहुत अधिक होती है। जोड़ों के दर्द से छुटकारा दिलाने वाली ड्रिंक की रेसिपी, इसमें इस्तेमाल होने वाली सारी सामग्री आपको आसानी से आपको घर पर ही प्राप्त हो जाएगी। आइए जानते हैं इस औषधि के बारे में। इस औषधि के लिए सामग्री: एक कप संतरे का रस, एक कप कच्चा दलिया, दो कप कटा हुआ अनानास, 40 ग्राम बादाम, 40 ग्राम शहद और 7 ग्राम दालचीनी। इस औषधि को तैयार करने की विधि, पहले सबसे पहले दलिए को पानी में डालकर पका लीजिए। अब इस दलिए को सामान्य ताप पर ताप तक ठंडा होने के लिए रख दें, आग से उतारकर। दूसरी तरफ संतरे के रस और अनानास के रस को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, जिससे कि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें दालचीनी और जो बादाम थे, बादाम को अच्छी तरह से पीस कर डाल दीजिए। दालचीनी और बादाम को इस पीस कर इसमें डाल दीजिए। शहद शहद को मिश्रण में मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लें। अब इस मिश्रण में ठंडा किया हुआ दलिया डाल दीजिए। बस आपकी औषधि तैयार हो गई। अब आप इस औषधि का सेवन कीजिए। इस औषधि से अगर आप इस औषधि का कंटिन्यू प्रयोग करते हैं तो पाँच दिन के अंदर जो आपका जॉइंट पेन से संबंधित समस्या है वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। और आपको कुछ ही दिनों में आपको खुद ही फ़र्क महसूस होगा कि आपको जो जोड़े के दर्द की समस्या है वो आप उससे बच जाएंगे। इसके साथ साथ दोस्तों, आप अपने लिए संतुलित आहार का सेवन ज़रूर करें। संतुलित आहार के सेवन से भी आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं, जिनमें जोड़ों का दर्द भी एक बीमारी है। क्योंकि हम जंक फूड का सेवन करके हमारे शरीर को पूरी तरह से विटामिन नहीं मिल पाते हैं, जिनसे कि हमें बहुत ज़्यादा, बहुत अधिक प्रॉब्लम होती है। इसलिए हम अगर संतुलित आहार का सेवन करेंगे, संतुलित आहार को अपने जीवन में विटामिन से भरपूर हम उसको अपने जीवन में कंटिन्यू शामिल करेंगे, तो हम जोड़ों के दर्द की समस्या से या किसी भी समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, हमें हर रोज़ सुबह मॉर्निंग में व्यायाम ज़रूर करना चाहिए। व्यायाम करने से भी हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं, बहुत सारी बीमारियों से हम पीछा छुड़ा सकते हैं। व्यायाम और वॉकिंग ये ज़िंदगी के आप अहम रूल बना लीजिए कि आपको ये करने ही हैं, व्यायाम करना है, वॉकिंग करनी है, दोनों एक ही कम्बिनेशन हो गया। इसके साथ साथ आपको संतुलित आहार का सेवन भी करना है। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो जॉइंट पेन का काल है यह ड्रिंक।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, आप हमारे सभी वीडियो को हमारे मोबाइल ऐप को, हमारे मोबाइल ऐप crazy India को गूगल ऐप स्टोर से डाउनलोड कर कर भी हमारी सभी वीडियो को देख सकते हैं और अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।